क्या आप एक स्टूडेंट है? स्टूडेंट है तभी ना आपने थंबनेल देख करके हमारे वीडियो को क्लिक किया है। अरे स्टूडेंट भी होता है ना, दो प्रकार का होता है। अब आप किसमें से हैं आप समझ लीजिए। तो चलिए, अगर आप लोग कॉपी वॉपी लेकर नहीं बैठे हैं फिर भी हम क्या करेंगे, आपके दिमाग में डाल देंगे। तो ठीक है, स्टूडेंट दो टाइप के होता है, वो भी सुन लीजिए कौन कौन। एक होता है स्टूडेंट और एक होता है एक्सीडेंट। अब एक्सीडेंट जिसका हो जाता है ना, वो जानते हैं क्या करता है, वो गाना गाने लगता है। जानते हैं कौन गाना गाता है? अरे चलिए, ये सब मजाक की बातें थे। अब जो है हम लोग पढ़ाई की ओर बढ़ेंगे और पढ़ेंगे बहुत ही बेहतर science सब्जेक्ट जो कि आपके स्क्रीन पे आ चुका है।
आप फ्री में शॉर्ट ट्रिक के साथ मैथ, science और इंग्लिश की तैयारी कीजिए।
ये जो वीडियो है आपके लिए बेसिक तरीका से डिजाइन किया गया है, आपका बेसिक भी क्लियर होगा और उसके साथ साथ एडवांस भी क्लियर होते जाएगा। जैसे कि इस वीडियो में जो है हम लोग यहाँ पे आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा science का डिजाइनिंग या science कैसे समझेंगे उसके बारे में, ये सब इस टॉपिक में हम लोग जानने वाले हैं। बहुत सारा टॉपिक है science का जो इस वीडियो में हम लोग क्लियर करेंगे। अगर आप टेंथ क्लास के हैं तो आपके लिए तो बहुत ही बेहतरीन वीडियो है। आप समझ जाइए कि आपके लिए ये नंबर उठाने वाले वीडियो है जो कि एग्जाम में इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो चलिए पहले जो है हम लोग क्या बेसिक तरीका से science के बारे में समझ लेते हैं। जैसे कि आपके स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए आ चुका है science, यानी science किसे कहते हैं पहले इसके बारे में जानेंगे, उसके बाद जो है हम लोग कुछ आगे की तरफ बढ़ेंगे कि ताकि बेसिक तरीका से नीचे से पूरा क्लियर होते जाएगा, तब जो है आपको पढ़ने में बहुत ही मजा आएगा। और इस तरह से अगर आप पढ़ लेते हैं तो आप अपने क्लास में धूम मचाए रहिएगा। तो चलिए इस वीडियो को आप लोग स्टार्ट करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि क्या है। चलिए इस वीडियो को जो है हम लोग पढ़ते हैं इस वीडियो से। तो सबसे पहला science, यानी science का डिफिनेशन भी आ चुका है। डिफिनेशन में क्या कहता है कि किसी वस्तु के वास्तविक क्रमबद्ध एवं विशिष्ट ज्ञान को vigyan कहते हैं। क्या कहते हैं? vigyan कहते हैं। अब जो है इसके बारे में किसी भी यानी क्रमबद्ध वस्तु के वास्तविक एवं क्रमबद्ध या उसके बारे में बहुत ही अच्छा से स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं, तो वो क्या है, वो vigyan के अंतर्गत आता है। जैसे कि vigyan के जैसे हम लोग समझ लेंगे कि इस समय बैंक जो है बहुत सारा खुला हुआ है, उसका अलग-अलग शाखा अलग-अलग गांवों में जो है फैला हुआ है। उसी तरह से vigyan का जो है तीन शाखाएं मुख्य रूप से कितनी होती है, तीन शाखाएं होती है। जैसे कि यहाँ पे पहला आ चुका है आपका जीव vigyan, और दूसरा होता है आपका rasayan vigyan, और तीसरा होता है आपका bhautik vigyan। ये तीनों आ चुका है आपके स्क्रीन पे। अब जो है इसके बारे में इसका डिफिनेशन भी हम लोग जानेंगे और इसके बारे में बहुत ही अच्छा तरीका से समझेंगे। जैसे कि फर्स्ट में है आपका jiv vigyan। jiv vigyan आ चुका है, इसका जो है डिफिनेशन एक बार पढ़ लीजिए। vigyan के वह शाखा जिसके अंतर्गत जीव जंतुओं के बारे में अध्ययन करते हैं उसे जीव vigyan कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? जीव vigyan. कोई भी जीव जंतुओं के बारे में अगर हम लोग पढ़ते हैं, उसके बारे में बहुत ही अच्छा तरीका से अध्ययन करते हैं, तो वो सब किसके अंतर्गत आएगा? वो सब vigyan के, जीव vigyan के अंतर्गत आएगा। जैसे कि इस फोटो से एग्जाम्पल से समझेंगे, जैसे कि यहाँ पे मानव का फोटो दिख रहा है, मानव कंकाल, यानी जीव के बारे में, जैसे कि हम लोग इंसान के बारे में भी बा, अगर बात किया जाए तो अगर आप इंसान के बारे में अध्ययन करते हैं या जीव जंतु जो भी हो, पेड़ पौधे भी हो, यानी पेड़ पौधे फूल पत्ती ये सब भी है, ये सब के बारे में अगर पढ़ते हैं, अध्ययन करते हैं या उसमें कुछ डेवलप करते हैं तो ये सब जीव vigyan के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पे rasayan vigyan। क्या है rasayan vigyan? यानी rasayan vigyan kise kahte hai, इसका डिफिनेशन हम लोग जान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे vigyan की वह शाखा, यानी vigyan की वह शाखा जिसके अंतर्गत पदार्थों के भौतिक गुण एवं रासायनिक संगठन संरचना, इनमें से होने वाली परिवर्तन, इनमें कोई भी परिवर्तन होती है या उसके बारे में हम लोग अध्ययन करते हैं तो ये सब किसके अंतर्गत आता है? सब रासायनिक vigyan के अंतर्गत आता है। जैसे कि इस फिगर से हम लोग समझेंगे, जैसे देखिए यहाँ पे जो है आपको क्या हो रहा है, एक नीचे से यानी दीप जला रहे हैं, यानी हीट प्रोवाइड कर रहे हैं किसको, ऊपर लगे हुए जो शीशा के अंदर दिख रहा है, यानी ग्लास के जैसा दिख रहा है ना परखनली, उसी पर हम लोग क्या कर रहे हैं, हीट दे रहे हैं। तो हीट देने के बाद देखिए उसमें कितना, किस कलर का है, ग्रीन कलर का है, वो किस में हो गया है, वो हो गया है गुलाबी कलर में। किस में हो गया गुलाबी, और उसके बाद पीला, सब जो है एक एक चेंज होते जा रहा है। ये क्यों हो रहा है, यानी कोई रासायनिक परिवर्तन हो रही है जिसके वजह से ये क्या हो रहा है, ये बदल रहा है, रंग बदल रहा है। तो ये रासायनिक परिवर्तन किसके अंदर आएगा, rasayan vigyan के अंदर आएगा। जैसे कि दूसरा फिगर से आप लोग समझेंगे कि उसमें क्या दिया है, यानी बॉन्डिंग सिस्टम दिया है, एक दूसरे से चैन बना रहा है। तो ये चैन प्रक्रिया या बॉन्डिंग बनाना, ये सब किसके अंतर्गत आएगा, ये सब rasayan vigyan के अंदर आएगा, यानी chemistry के अंदर आएगा। नेक्स्ट है आपका bhautik vigyan। क्या है bhautik vigyan? आपके स्क्रीन पे आ चुका है। bhautik vigyan kise kahte hai, इसके बारे में जो है आप लोग देखिए बहुत ही अच्छे से पढ़िएगा तब मजा आएगा पढ़ने में और पढ़ाने में भी मजा आता है। तो आप एक लाइक तो जरूर कर सकते हैं, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि पढ़ने में भी आपको मजा आएगा और पढ़ाने में भी मुझे मजा आएगा। जैसे कि अब चलिए चलते हैं इस वीडियो के ओर, देखते हैं bhautik vigyan। vigyan की वह शाखा जिसके अंतर्गत वस्तुओं के भौतिक गुणों एवं ऊर्जाओं का अध्ययन किया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, bhautik vigyan कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये आगे आपका bhautik vigyan के अंतर्गत, जैसे कि हम लोग इस फिगर से समझ जाएंगे, जैसे आपके यहाँ रॉकेट यहाँ पे आ चुका है, रॉकेट को अगर उड़ने में कुछ ऊर्जा खर्च होती है, ऐसे तो रखने पर ये उड़ नहीं जाता है, तो जो रॉकेट उड़ रहा है तो उसमें क्या ऊर्जा लगेगी, उसका वेट कितना है और उसमें कौन से एनर्जी आ रहे हैं और वो कितने जो है वेलोसिटी से हो रहा है, ये सब उसके बारे में, जैसे कि नीचे की ओर धुआं फेंक रहा है, ये आग के जैसा दिख रहा है आपको, तो ये सब का कैसे पहले ही पता कर लेते हैं कि यहाँ तक जाने में इतना एनर्जी खर्च हो जाएगा, इतना फ्यूल जो है हमारा खर्च हो जाएगा। तो ये सब गुणा करना, इसके बारे में जानना, इसके बारे में अध्ययन करना, इसको कितना स्पीड से उड़ाया जाएगा, ये सब इसके बारे में अगर अध्ययन करते हैं, ये सब आता है bhautik vigyan के अंदर। या आप कोई मशीनरी है या आपका मोटरसाइकिल है, बाइक है, उसमें जो है आप लोग तेल डलवाते हैं और उसे चलाते हैं, तो चलाने के बाद क्या होता है कि कितना के स्पीड से हम जाएंगे तो अगले स्थान पर हम लोग कितने टाइम तक पहुंच जाएंगे, ये सब किसके अंतर्गत आता है, ये सब आपका bhautik vigyan के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पे, यहाँ पे पीछे को देखिएगा prakash, यानी prakash के जो है हम लोग डिफिनेशन पढ़ेंगे। आप लोगों टेंथ क्लास के लिए अब जो है बेसिकली तैयार हो चुका है और बेसिकली ये बताया जा रहा है prakash के परिवर्तन इसी चैप्टर के अंतर्गत आएगा। जैसे prakash के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं कि prakash क्या है। ऊर्जा का वह रूप जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देख सकते हैं उसे prakash कहते हैं। क्या हो रहा है कि ऊर्जा का, अगर जैसे रात है तो रात में भी तो हम हम लोग आंख खोल के देखते हैं तो दिखाई देता है, नहीं दिखाई देता है, तो इसलिए किसी ना किसी ऊर्जा की सहायता लेनी पड़ती है। जैसे कि इस समय दिन में अगर हम लोग बात करें तो सूरज की सहायता से हम लोग जो सूरज से prakash आती है तो उसकी सहायता से हम लोग क्या करते हैं, देख पाते हैं, ठीक है। उसी तरह अगर रात हो जाएगा तो हम लोग टॉर्च की सहायता लेते हैं, यानी बल्ब की सहायता लेते हैं जलते हुए, ये नहीं कि बुझा हुआ, ठीक है। तो वो टॉर्च है जिसकी सहायता से prakash निकलती है, तो हम लोग उसी के सहायता, उस prakash की सहायता से हम लोग किसी वस्तु को देखते हैं। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पर, यहाँ पे देखिएगा जो है prakash का स्रोत, यानी prakash का स्रोत किसे कहते हैं। इसी में देखिए जिस वस्तु से prakash क्या होता है, prakash क्या होता है, prakash उत्सर्जित होता है यानी निकलता है, यानी क्या होता है, prakash निकलता है, उसे हम लोग prakash स्रोत कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपके स्क्रीन पे आ चुका है लाइट यानी टॉर्च, ये टॉर्च से क्या हो रहा है, prakash निकल रहा है। जब prakash निकलेगा तो ये क्या है, जो चीज से कोई चीज प्रकाश जो है निकल रहा है वो क्या है, उसका स्रोत है। जैसे पानी निकलता है नल से तो नल के क्या है, वो स्रोत है, या लाइट है, लाइट से हम लोग जो टॉर्च जला रहे हैं इसमें से क्या हो रहा है, स्रोत यानी निकल रहा है क्या चीज, प्रकाश, तो ये प्रकाश का स्रोत है। उसके अलावा जलता हुआ बल्ब भी क्या है, ये प्रकाश का स्रोत है, या सूरज भी क्या है, आपका प्रकाश का स्रोत है। तो इस तरह से मुझे आशा है कि आपका प्रकाश का स्रोत भी बहुत ही अच्छा तरीका से समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट जो है आपके स्क्रीन पे आएगा, देखिएगा यहाँ पे क्या लिखा है, प्रदीप्त, यानी प्रदीप्त किसे कहते हैं, वे वस्तु जिनके जो प्रकाश उत्सर्जित करते हैं उसे प्रदीप्त कहते हैं। क्या है, वे वस्तुओं जिनसे क्या हो, प्रकाश निकले उसी को क्या कहते हैं, प्रदीप्त वस्तु कहते हैं। जैसे में टॉर्च क्या है, एक प्रदीप्त वस्तु है। फिर क्या है, जलता हुआ बल्ब क्या है, प्रदीप्त वस्तु है। और सूरज क्या है, ये भी प्रदीप्त वस्तु है। यानी जिससे प्रकाश उत्सर्जित हो उसी को हम लोग प्रदीप्त कहते हैं। जैसे नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पे, यहाँ नीचे देखिएगा, नीचे को अप्रदीप्त वस्तु। तो अप्रदीप्त वे वस्तुएं होते हैं जिससे प्रकाश उत्सर्जित नहीं होते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे ही हम लोग क्या कहेंगे, अप्रदीप्त वस्तु कहेंगे। जैसे कि आपके स्क्रीन पे आ चुका है, क्या है यहाँ पे ये आ चुका है आपका है बेंच। इस पे देखिए ये जो है प्रकाश उत्सर्जित नहीं कर सकती है। जैसे चेयर ये सब या टेबल या कुर्सी ये सब क्या है, अप्रदीप्त वस्तुएं है, इससे प्रकाश की जो है क्षमता पैदा करने की क्षमता नहीं है या इससे नहीं निकलती है, तो ये क्या है, अप्रदीप्त वस्तु है। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पे, यहाँ पे देखेंगे कुछ प्रकाश स्रोत क्या होते हैं, इसका दो टाइप्स होता है जो है वस्तु का, कुछ प्रकाश स्रोत नेचुरल होते हैं और कुछ होते हैं मैन मेड। अब मैन मेड किसे कहते हैं और नेचुरल किसे कहते हैं ये हम लोग समझेंगे। जैसे कि नेचुरल और मैन मेड आ चुका है, एक है नेचुरल और एक है मैन मेड। नेचुरल मीन्स यानी नेचर ने जिसे दिया है, और मैन मेड मीन्स यानी जिसे मनुष्य ने बनाया है और उससे देखता है, उस प्रकाश की सहायता लेता है, वो सब मैन मेड के अंदर आएगा। जैसे में सूरज आ चुका है आपके स्क्रीन पे, ये क्या है, सूरज से प्रकाश निकल रही, तो किसी इंसान ने नहीं बनाया है उसे। आपने कभी देखा है चाहे सुना है कि सूरज को किसी इंसान ने बनाया है? नहीं, नहीं बनाया है। ये क्या है, नेचर का दिया हुआ है। तो ये नेचुरल चीज क्या है, ये सब आपको नेचुरल यानी नेचुरल प्रकाश मिलता है, ये प्रकाश नेचुरल प्रकाश स्रोत के अंतर्गत आएगा। और है आपका लाइट यानी टॉर्च। टॉर्च क्या है, इसे ने इंसान बनाया है, किसे हम और आपने मिलकर बनाया है। तो ये जो है टॉर्च क्या है, ये मैन मेड है, इंसान ने बनाया है, आदमी ने बनाया है, तो ये मैन मेड है, इसलिए इसे क्या कहेंगे, मानव निर्मित जो है प्रकाश स्रोत कह सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पे, यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि प्रकाश सरल रेखा में चलती हुई प्रतीत होती है। इसका जो है अर्थ क्या निकल के आ रहा है, प्रकाश सरल रेखा के कहने का अर्थ ये निकल के आता है कि पूरी सीधा चलती है। प्रकाश क्या चलती है, ऐसे टेढ़ा कभी नहीं चलेगी। जो प्रकाश है हमेशा सीधी रेखा में चलती है। जैसे कि आप ये जो है फोटो से समझ सकते हैं, लेजर लाइट है ये। ये क्या हो रहा है, इसमें हरा कलर का देखिए एक लाइट निकला है और सीधा साफ जा रहा है, टेढ़ा नहीं दिखाई दे रहा है। तो ये क्या है, इस तरह का प्रकाश से हम लोग समझ सकते हैं कि ये सब क्या है, सीधी जा रहा है तो सीधी रेखा में गमन कर रही है, प्रकाश घूमती नहीं है। दूसरा फिगर में वही दिखाए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपके नीचे की ओर देखेंगे प्रकिरण। क्या है प्रकिरण, प्रकिरण किसे कहते हैं, तो प्रकिरण के आप लोग यहाँ पे डिफिनेशन पढ़ेंगे। प्रकाश जब सूक्ष्म कणों पर पड़ती है तो कुछ प्रकाश उत्सर्जित यानी ऊर्जा को अवशोषित कर लेती है, फिर उसे चारों ओर बिखेर देती है, उसे प्रक्रिया को हम लोग प्रकिरण की प्रक्रिया कहते हैं। जैसे आप लोग के जैसे घर में है, खिड़की है, खिड़की है, दरवाजा है, और उसमें क्या होता है, चारों ओर से ऊपर से छत लगा हुआ है, तो आपके जो है घर में लाइट कहाँ से आती है, जब ऊपर छत है तो सूरज की प्रकाश तो हमेशा ऊपर से आ रही है, तो क्या आपके घरों में जो है लाइट कैसे आ जा रही है, वही कारण है, प्रकिरण के कारण ही आपका घर में जो है प्रकाश दिखता है, आपके घर के वस्तु दिखते हैं, वहां पे प्रकाश पहुंच जाता है, क्योंकि दूसरे दूसरे वस्तु से टकरा कर और आपके खिड़की और दरवाजा के साइड से वो क्या होते हैं, प्रकाश आ जाते हैं आपके घरों में। वो किस कारण होते हैं, वो प्रकिरण के कारण होते हैं। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पे देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, प्रकाश की किरण। क्या है प्रकाश की किरण, क्या हो रहा है, एक सरल रेखा पर चलने वाली प्रकाश को किरण कहते हैं, यानी जो सीधी चलती है, एक होती है, यानी सीधी चलती है, उसी को हम लोग क्या कहेंगे, प्रकाश का किरण। अकेले जब रह-, रहता है एक को हम लोग उसमें से लेंगे, उसी को हम लोग कहेंगे प्रकाश की किरण, जैसे इसमें समझेंगे। इस टॉर्च में क्या है, देखिए बहुत सारा लाइन ऐसे खींचा हुआ है, ये क्या हो रहा है, प्रकाश निकल रहा है। तो उसमें से किसी एक को हम लोग अलग अलग अगर करेंगे तो अलग अलग हम लोग उसे कह सकते हैं कि ये किरण है। क्या है, किरण है। जैसे कि आपके लाइट में बहुत सारा किरण दिख रहा है, एक लाइट से या एक सूरज से या जहाँ जो भी कोई प्रकाश देने वाला है, टॉर्च है, तो उससे हजारों करोड़ों क्या होते हैं, किरण निकलते हैं। जैसे कि आपको लाइट में तीन चार या पांच दिखाया गया है, ठीक है। उसी तरह से करोड़ों जो है किरण एक ल-, जो है लाइट से यानी टॉर्च से निकलते हैं। नेक्स्ट है यानी जलता हुआ बल्ब, उसमें भी आपको दिखाई दे रहा होगा कि बहुत सारा किरण निकला हुआ है, तो वो सब क्या है, किरण का एक एग्जाम्पल दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट है आप लोग के स्क्रीन पे, इसे आप लोग देखिए, प्रकाश के ये क्या लिखा है, प्रकाश का किरण पुंज यानी बीम, प्रकाश की किरणों के समूह को प्रकाश का किरण पुंज कहते हैं। यानी किरण आप लोग समझ चुके हैं, अब समझेंगे किरण पुंज किसे कहते हैं। तो किरण पुंज में आप लोग बहुत ही ध्यान से देखिएगा, किरण पुंज यानी कह रहा है प्रकाश के किरणों का समूह। अरे बाप रे, प्रकाश के किरणों का समूह समझ रहे हैं ना। अरे इस समय समूह जो है आपके गांवों घरों में चल रहा है लोन देने के लिए, अकेले देगा लोन, अकेले कभी नहीं देता है समूह वाले। तो क्या हो रहा है, आपको जुड़ना पड़ता है। तो उसी तरह प्रकाश का जहाँ बहुत सारे प्रकाश हो, वहां से जहाँ से बहुत सारे प्रकाश मिले हुए हैं उसी को हम लोग क्या कह सकते हैं, प्रकाश के किरण पुंज कह सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप लोग एग्जाम्पल से समझेंगे, इस बल्ब में देखिए तो बहुत सारा जो है क्या यहाँ पे निकला हुआ है, ये सब क्या है, ये सब किरण है। एक एक को देखा जाए तो ये किरण है, पर यहाँ पे हजारों करोड़ किरण है। तो ये सब क्या है, हजारों करोड़ जब किरण निकल रहे हैं तो ये सब क्या है, ये सब किरणों का समूह है। जब किरणों का समूह है तो समूह को तो ही हम लोग बोलेंगे किरण पुंज। तो इस तरह से आपको जो है ये भी आपको टॉपिक समझ में आ चुका होगा। जैसे कि सूरज में भी बहुत हजारों करोड़ किरण है, वहाँ पे किरणों का समूह है तो वो भी किरण पुंज कह सकते हैं। वहाँ पे भी लाइट में भी है यानी टॉर्च में भी है, तो वो भी हम लोग किरण पुंज का किरण पुंज कह सकते हैं। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पे देखिएगा कि प्रकाश के किरण पुंज जो है तीन प्रकार के होते हैं। प्रकाश के किरण पुंज कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, पहला जो है आप लोग देखेंगे आपके स्क्रीन पे अपसारी किरण पुंज। क्या हो रहा है, अपसारी किरण पुंज। जैसे कि अपसारी किरण पुंज का कहना है कि एक जगह से, इसके आगे जो है हम लोग इसके बारे में अलग अलग करके पढ़ेंगे, आप ही के लोग के लिए ना डिजाइन किया गया है। आप लोग पढ़िएगा तो मजे के साथ पढ़िएगा, मजा आ जाएगा। आप हमारे से जुड़िए ना, आपका पूरा physics यानी science आपका पूरा तैयार करा देंगे टेंथ का। ठीक है, अब जो है यहाँ पे अपसारी किरण पुंज यानी किरण पुंज के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पे दूसरा समांतर किरण पुंज, और जो है तीसरा है आपका अभिसारी किरण पुंज। क्या है, अभिसारी किरण पुंज। तीन आप प्रकार का नाम जान चुके हैं। अब इसके बारे में अलग अलग डिफिनेशन हम लोग जानने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पे पहले के बारे में हम लोग जानते हैं, यहाँ पे है अपसारी किरण पुंज। क्या है, अपसारी किरण पुंज। इसका डिफिनेशन आप लोग पढ़ लीजिए यहाँ पे जो है अच्छे से। देखिए, अगर आपको नोट्स बनाना है तो आप कॉपी कलम लेकर के ही बैठिए कि ताकि आपका नोट्स भी कंप्लीट हो जाएगा। अगर कोई दिक्कत होती है नोट्स बनाने में, अगर आपको चाहिए नोट्स तो आप हमारे जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप अपने नंबर भेजिएगा और जो है मैं आपको व्हाट्सअप नंबर पर जो है प्रोवाइड करा दूंगा नोट्स। ठीक है, तो चलिए फिर यहाँ पे अपसारी किरण पुंज के बारे में हम लोग जानते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है, आप लोग पढ़ सकते हैं, इस प्रकार के किरण पुंज में प्रकाश की किरणें एक बिंदु स्रोत से निकलकर फैलती चली जाती है। क्या होता है, फैलती चली जाती है, उसी को हम लोग अपसारी किरण पुंज कहेंगे। जैसे इस फिगर से आप लोग समझेंगे क्या हो रहा है कि एक बिंदु से क्या हो रहा है, फैलते हुए सब किरण जा रहा है, तो ये सब फैलते हुए जब जा रहा है तो ये सब क्या है, यानी एक बिंदु से फैलते हुए जा रहा है। जैसे टॉर्च जब हम जलाते हैं, फ्लैश लाइट, मोबाइल का कितना सा छोटा सा क्या होता है, फ्लैश लाइट होता है, और उसको जब हम लोग जलाते हैं तो बहुत ज़्यादा दूरी तक क्या दिखाई देता है कि ये एरिया बहुत ज़्यादा पकड़ लेता है। तो क्या रहा है, एक बिंदु से निकलकर फैलते हुए चला जा रहा है। ये क्या है, उसी तरह के प्रकाश को यानी आ, क्या कहेंगे, उसी तरह किरण पुंज को हम लोग क्या कहेंगे, अपसारी किरण पुंज कहेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा यहाँ पे, जैसे टर्च जो बोले थे वो है आपका फिगर। नेक्स्ट है आपके एग्जाम्पल यहाँ पे देख लीजिए। चलिए ये है आपके स्क्रीन पे समांतर किरण पुंज। ऐसे किरण पुंज प्रकाश के किरणें एक दूसरे के क्या होती है, समांतर होती है। क्या होती है, एक दूसरे के समांतर होती है, उसी को हम लोग समांतर किरण पुंज कहते हैं। जैसे कि इस फिगर से देखिएगा, इस फिगर में क्या है, समांतर है। क्या है, समांतर किरण पुंज है। किरण है पर समांतर जा रही है, एक दूसरे के बीच का डिफरेंस जो है यानी दूरी जो है आगे तक भी उतना ही चलती जाएगी। तो ये क्या है, समांतर किरण पुंज है। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पे, इसे एक बार देखिए। अब जो है आपके स्क्रीन पे आ चुका है अभिसारी किरण पुंज। इस प्रकार के इस प्रकार के किरण पुंज में प्रकाश की किरणें एक बिंदु पर आकर क्या होती है, मिलती है, उसी को हम लोग अभिसारी किरण पुंज कहते हैं। जैसे कि इस फिगर से आप लोग को समझ में आ जाएगा। देखिए बहुत सारा किरण जो है एक ही बिंदु पर क्या हो रहा है, जाके मिल रहा है। क्या हो रहा है, एक ही बिंदु पर जाके मिल रहा है। तो जो बिंदु पर मिल रहा है एक जगह एक ही बहुत सारा किरण आ रहा है और एक ही जगह मिल रहा है। अगर ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा तो आप ऐसे समझ लीजिए कि आपके गांव में एक चोर रात में चोरी कर रहा है और उस चोर ने किसी ने उसको देखा, हल्ला कर दिया, तो बहुत सारे घरों में से लोग लाइट लेके, टॉर्च लेके निकलेंगे और किसी एक पार्टिकुलर चोर के ऊपर जलाएंगे। क्या होगा, चोर के देखने के लिए उस लाइट को, टॉर्च को चोर के ऊपर जलाएंगे। तो बहुत सारे लोग अलग-अलग जगह से केवल एक पॉइंट पर क्या कर रहे हैं, इंगित कर रहे हैं, प्रकाश एक ही जगह जा रही है चोर के शरीर पे। तो उस तरह से आपका उस एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं कि उसे हम लोग अभिसारी किरण पुंज कह सकते हैं। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पे यहाँ पे पदार्थ के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे। चलिए ये वीडियो जो है बहुत ज़्यादा लंबा हो चुका है, तो अगले वीडियो में जो है हम लोग पदार्थ के बारे में, पदार्थ के क्या कितने प्रकार हैं, जो है अपारदर्शी, पारदर्शी, ये सब पढ़ने वाले हैं अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पढ़ने में आपको बहुत मजा आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।